हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rajcomics में doga की Vriddh Warrior Series की दूसरी comics Golden Racer. Sanjay Gupta पेश करते हैं Golden Racer भाग दो। कथा Vivek Mohan, pencilling Dildeep Singh, inking Sagar Thapa, effects Shadab, calligraphy Harish Sharma, सह संपादक मंदार गगेले, संपादक मनीष गुप्ता। मोनिका, चाचा कहाँ हैं? जॉगर्स पार्क में। ना गुड मॉर्निंग, ना गुड नाइट, ना आशीर्वाद। मोहर सिंह, अदरक चाचा अपने दोस्तों के साथ। चीता, अदरक चाचा कहाँ मिलेंगे? वहीं, तू तो जानता है सूरज। हाँ जानता हूँ, जॉगर पार्क में अपने लाफ्टर क्लब के बुड्ढे दोस्तों के साथ होंगे। ना गुड मॉर्निंग, ना गुड नाइट, ना आशीर्वाद, ना सुबह का नाश्ता, ना लंच, और अब डिनर भी नहीं करते अपने सूरज के साथ। सूरज कुछ नहीं रहा उनका, सब कुछ लाफ्टर क्लब के बुड्ढे ही हो गए उनके। अदरक चाचा के पास सूरज के लिए समय नहीं था। सूरज अकड़ू होता जा रहा है, अदरक चाचा बूढ़े और लापरवाह होते जा रहे हैं। अदरक चाचा, आप बुड्ढों के साथ रह रहकर बुड्ढे हो गए हो। बुड्ढा होगा तू, तेरा बाप, तेरा चाचा। नहीं चाचा नहीं। पूर्व कॉमिक Vriddh Warrior में आपने पढ़ा कि सूरज और अदरक चाचा के बीच अनबन हो गई है। अब अदरक चाचा लाइन जिम में सूरज के कामों में दखल नहीं देते और उधर एक विक्षिप्त हत्यारा मुंबई के सीनियर सिटीजन्स को अपना शिकार बना रहा है। अब आगे बढ़ें। सूरज से टकराव को टालने के लिए अदरक चाचा अपने लाफ्टर क्लब में सीनियर सिटीजन्स को आत्मनिर्भर बनाने की मुहिम में इस कदर व्यस्त हो गए कि सूरज से उनका नाता ही टूट गया। दोनों के बीच शुरू हो गई एक कोल्ड वॉर। चाचा, अब वो बात नहीं रही आप में, बुड्ढों के साथ रहने से कमज़ोरी तो आ ही जाती है। वही सदियों पुराना टकराव, ज़्यादा बकबक करने से भी कमज़ोरी आती है। नए और पुराने विचारों की जंग यानी ओल्ड वर्सेस यंग। जंग हर जगह जारी है। ठहर बदमाश, अभी पकड़ता हूँ तुझे। आज भी हिल्का सिंह से तेज कोई नहीं दौड़ सकता। Golden Racer हिल्का सिंह, बीते जमाने का गोल्ड मेडलिस्ट जिसने आज तक कोई रेस नहीं हारी। मुझे बूढ़ा समझता है? आज फैसला हो जाएगा बूढ़ा कौन है। उसका जिस्म बूढ़ा ज़रूर हुआ था पर अरमान अभी भी जवान थे। <laughs> बहुत तेज दौड़ रहा था वह बालक, पर डोगा से तेज नहीं। आह! एक ही थप्पड़ में चाँद तारे नजर आ गए उसे। अब डोगा की बारी थी। सड़ाक! डोगा संभल पाता उससे पहले सड़ाक! डोगा का जुनून जागा, पर हिल्का सिंह को पहचान कर शांत भी हो गया। अरे ये तो हिल्का अंकल हैं, अदरक चाचा के लाफ्टर क्लब मेंबर। क्यों डर गया ना हिल्का की छड़ी की मार से? छोड़ मे, छोड़ मेरी छड़ी। छोड़ दूँगा आपकी छड़ी, पहले ये तो बताओ मुझे छड़ी से पीट क्यों रहे हो? मैं तो आपकी मदद कर रहा था। मैंने मदद मांगी थी? नहीं। फिर क्यों की मदद? अबे डोगा होगा तू गुंडे बदमाशों के लिए, हिल्का के सामने तेरी डोगागिरी नहीं चलेगी।
अब पीटते ही जाओगे या बताओगे भी कि मुझे क्यों पीट रहे हो? तभी बस करो दादाजी, डोगा को कोई गलत फहमी हुई होगी। डोगा शरीफों पर हाथ नहीं उठाता। क्यों डोगा? हाँ वो मैं मैं, मैं समझा कोई चोर आपका सामान छीन कर भाग रहा है। भाग रहा है? ओए, हिलका का सामान छीन कर भाग रहा है? तुझे पता नहीं कोई हिलका से तेज़ नहीं भाग सकता। अब ध्यान रखूंगा हिलका जी कि आपसे तेज़ कोई नहीं दौड़ सकता। मुझे माफ़ कीजिए, मैं चलता हूँ। ओए, ऐसे कैसे माफ़ कर दूँ तुझे? तूने बेवजह मेरे पोते को मारा है। अब तुझे माफ़ी तभी मिलेगी जब तू मुझे रेस में हराएगा। ठीक है हिलका जी, एक दिन आपके साथ ज़रूर दौड़ेगा डोगा और आपसे माफ़ी भी मांगेगा। याद रखना डोगा, मुझे रेस में हरा पाया तभी मिलेगी माफ़ी। और तू भी याद रखना चिंटू, तू अपने वादा, तू अपने दादा से तेज़ नहीं दौड़ सकता। फिर कभी देखेंगे दादाजी। बाय डोगा, तुमसे मिलकर अच्छा लगा। मुझे भी। बाय चिंटू। कितना प्यार बरसाया उस छड़ी ने डोगा पर। आज पता चल गया डोगा क्योंकि दादा का प्यार कैसा होता है। अदरक चाचा भी तो अपनी अकड़ में रूठे हुए हैं मुझसे। हिलका जी के दिमाग पर रेस एक सनक की तरह हावी है और हो भी क्यों ना, वो अपने ज़माने के चैंपियन जो रहे और चैंपियन बनने के लिए जुनूनी होना बेहद ज़रूरी होता है। डोगा को भी जुनून है जुर्म मिटाने का। क्या ये डोगा की सनक है? क्या डोगा भी बूढ़ा होकर छड़ी हाथ में लेकर सबको पीटता फिरेगा? पर डोगा कभी बूढ़ा नहीं होगा, उसका जुनून उसे कभी बूढ़ा नहीं होने देगा, जैसे हिलका सिंह के जुनून ने उन्हें बूढ़ा नहीं होने दिया। बचाओ, भागो, डोगा आया। क्या आपको डोगा की मदद चाहिए? हाँ भाई हाँ, मदद चाहिए। अब क्या लिख कर दूँ? ठीक है, आपकी मदद करे करके डोगा को खुशी होगी। फिट्टे मुंह बातें मत कर, जल्दी इन चोर, चोरों को पकड़, दौड़ कर पकड़, वो मेरा पर्स छीन कर भाग रहे हैं। चट! उन्हें पकड़ने के लिए डोगा को दौड़ने की ज़रूरत नहीं है दादी जी। अभी आप डोगा की घुर्राहट का असर देखना। ठहरो। लो दादी अपना पर्स। ला फिट्टे मुंह। वो अद्भुत घटनाओं की रात थी जिसकी खुमारी सूरज के मस्तिष्क पर दिन में भी छाई हुई थी। हिलका सिंह जी से पीछा छूटा तो दादी मिल गई फिट्टे मुंह वाली। शीतल हवाओं के झोंके जैसे ये पल ही हैं जो इस धधकते सूरज को कुछ राहत दे जाते हैं। मोनिका को बीती रात की घटनाएं बताता चला गया सूरज। मोनिका ने भी बताया सूरज को अदरक चाचा का दुख। सूरज, एल्बर्ट अंकल और जूली आंटी की मौत का अदरक चाचा को गहरा सदमा लगा था। उनके हत्यारे को उसके किए की सज़ा मिल गई, तब जाकर वो कुछ संभले हैं। मैं जानता हूँ मोनिका, सूरज को भी तभी सुकून मिला है जब डोगा ने उस हत्यारे को बेरहमी से मार डाला। इस समय कहाँ है अदरक चाचा? अपने लाफ्टर क्लब में। धन के पक्के अदरक चाचा ने फिर छेड़ी ही दी थी अपनी मुहिम। हा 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 हा। दोस्तों, इस ज़मीन पर कुदरत ने सिर्फ इंसान को ही हंसने की नियामत बख्शी है, इसलिए पूरा जोर लगाकर हंसो। हा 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 हा।
हँसी इंसान के अवसाद को दूर करके उसे स्वस्थ बनाती है। हंसो और सबकी सेवा करो। जो सेवा नहीं करता उसका शरीर बीमार हो जाता है। हंसो और सबसे प्रेम करो। जो प्रेम नहीं करता उसका मन बीमार हो जाता है। हा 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 हा। हंसो और ज़िंदा दिल इंसान बनो। ज़िंदा दिल इंसान कभी बूढ़ा नहीं होता। हँसी के साथ साथ बुज़ुर्गों को ज़िंदा दिल बनाने की इस मुहिम में अदरक चाचा का साथ दे रहे थे ये ज़िंदा दिल। Venkat Ramaiah, retired military officer. अपनी युवावस्था में वेंकट अच्छे लड़ाके तो थे ही। ठाए साथ ही भारतीय प्राचीन मर्म विद्या के ज्ञाता भी थे। ओह, मैं हिल भी नहीं पा रहा। और अब अदरक चाचा के संग कंधे से कंधा मिलाकर अपने अन्य साथियों को आत्मरक्षा के लिए मर्म विद्या का ज्ञान बांट रहे थे। अदरक मनुष्य के शरीर के अति संवेदनशील स्थान को मर्म स्थान कहा जाता है। उन्हीं मर्म स्थानों पर यदि सटीकता से प्रहार किया जाए तो शत्रु को अपंग किया जा सकता है। मर्म विद्या के ज्ञाता को शक्ति से अधिक सटीकता की आवश्यकता होती है। मैं दस सेकंड में किसी को भी अपनी मर्म विद्या से पक्षाघात जैसी स्थिति में ला सकता हूँ और दस सेकंड में पुनः ठीक भी कर सकता हूँ। ये बिजली किसके सिर पर गिरेगी वेंकट? डोगा के सिर पर। अरे बाप रे! क्यों अदरक? डोगा का नाम सुनते ही तुझे तेरा बाप कैसे याद आ गया? कुछ नहीं, यूँ ही उसे मुंबई का बाप कहते हैं ना इसलिए। लेकिन तू मर्म विद्या का इस्तेमाल डोगा पर ही करने के लिए क्यों कह रहा था? देख अदरक, इसके दो कारण हैं। पहला कारण उसका कानून तोड़ना मुझे पसंद नहीं। दूसरा कारण उससे दमदार और फौलाद का बना इंसान मुझे कहाँ मिलेगा? पर वो तुझे मिलेगा कैसे? तू अल्लाह से दुआ कर वो मुझे मिल जाए। अल्लाह करे डोगा तुझे कभी ना मिले। तूने दुआ की? हाँ कर दी। जिस दिन मिल गया डोगा उस दिन छुट्टी कर दूँगा उसकी। यही वेंकट की सनक थी। वेंकट की यह सनक अदरक चाचा सूरज को बता चुके थे। सूरज, वेंकट से बचकर रहना, उस पर डोगा की छुट्टी करने की सनक सवार है। इंटरेस्टिंग ओल्ड मैन उसे कम नाक। दूसरे ज़िंदा दिल हैं गोल्डन रेसर हिल्का सिंह। पाँच दशक पूर्व इनसे तेज कोई नहीं दौड़ सकता था और आज भी नहीं। हिल्का से तेज कोई नहीं दौड़ सकता। गोल्ड मेडल्स की बरसात होती थी हिल्का पर, इसलिए उसका नाम गोल्डन रेसर पड़ गया। गोल्डन रेसर हिल्का सिंह जिंदाबाद! लोग कहते थे, हिल्का से तेज कोई नहीं दौड़ सकता। हिल्का भी कहने लगा, हिल्का से तेज कोई नहीं दौड़ सकता। रफ्तार उसकी पहचान बन गई। दोस्तों, इंसान की रफ्तार से ही उसकी जीवन शक्ति का पता चलता है। रफ्तार ही जीवन है, रुकी हुई हर चीज़ मौत का संकेत देती है। इसलिए जब तक ज़िंदा हो, ज़िंदगी की रफ्तार को बनाए रखो। और इस रफ्तार को बनाए रखने के लिए रोज़ रात को प्रैक्टिस करते थे हिल्का सिंह। हिल्का से तेज सुपर रेसर फर्राटा दौड़ सकता है। मैंने आपका रिकॉर्ड नेशनल रेसिंग चैंपियनशिप में तोड़ दिया हिल्का अंकल, सिर्फ़ एक सेकंड के अंतराल से। हिल्का ने तुम्हारा चैलेंज स्वीकार कर लिया फर्राटा, ये उसी को तोड़ने की प्रैक्टिस है। हमारी रेस कब होगी हिल्का जी? बहुत जल्द तुम्हें रेस का निमंत्रण मिलने वाला है फर्राटा, मैं इंतज़ार करूँगा यंग बॉय।
हिल्का सिंह और फर्राटा में ठन चुकी थी। वर्षों बाद इस तूफान को एक जलजले की चुनौती मिली थी। सुना है फर्राटा ने तेरे रिकॉर्ड को एक सेकंड के अंतराल से तोड़ दिया और तुझे चुनौती भी दी है हिल्का? हाँ अदरक, उसको मेरा आशीर्वाद है। फर्राटा बड़ा होनहार बच्चा है, मैंने उसकी चुनौती स्वीकार की है। अभी प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जल्दी फर्राटा को रेस में हराऊंगा। मैं तेरे लिए दुआ करूँगा हिल्का। रेस में कोई हिल्का से आगे निकल जाए ये उसे मंजूर नहीं था, यही उसकी सनक थी। तीसरे जिंदा दिल हैं देवी सिंह चौहान, फ्रीडम फाइटर और समाज सेवक। गुस्सा इनकी नाक पर रहता है। भाई मूछ हो तो देवी सिंह जैसी, वरना ना हो। बड़ी बड़ी मूछें इनकी पहचान नहीं, इनकी जान है। इसके अलावा इन्हें गर्व है अपने क्षत्रिय होने पर। हम क्षत्रिय हैं और क्षत्रियों का धर्म होता है जमकर मुकाबला करना, फिर चाहे वो युद्ध हो या परिस्थितियाँ या फिर लाफ्टर क्लब। क्या मतलब है अदरक तेरा? क, कुछ नहीं देवी, तू सबसे तेज हंसता है ना, इसलिए कह रहा था। हाँ अदरक, मैं जो भी काम करता हूँ उसमें अपनी पूरी शक्ति लगा देता हूँ, फिर चाहे वो हंसना ही क्यों ना हो। देवी, हमारी वही जिंदा दिली इन बुझते चिरागों को दोबारा रोशनी दे सकती है। मैं तुझे वचन देता हूँ अदरक, तेरे इस नेक काम में मैं अपनी अंतिम सांस तक तेरे साथ तेरा साथ दूंगा। तू वाकई क्षत्रिय है। मैंने रामायण में पढ़ा था क्षत्रिय वचन देने और निभाने में बहुत पक्के होते हैं। पर तू तो तू रामायण भी पढ़ता है अदरक? हाँ, मेरे लिए रामायण और कुरान में कोई फ़र्क नहीं है। यार मुझे कुरान दे, मैं उसे पढ़ना चाहता हूँ। पर क्यों? जिस ग्रंथ में तुझ जैसा बेजोड़ इंसान बनाने की ताकत हो उसे एक बार ज़रूर पढ़ना चाहूँगा। तालियों से गूंज उठा था पार्क। देवी सिंह कुछ और भी सिखाना चाहता था। मेरी तरह आप भी अपने अपने हुनर का इस्तेमाल करो। मैं फ्रीडम फाइटर था और आज भी हूँ। देश के दुश्मन हो या देश की सरकार, मुझे जो भी गलत लगता था मैं उसका विरोध तब भी करता था और आज भी करता हूँ। देश गुलाम था तब भी, अंग्रेज़ों भारत छोड़ो। देश आज़ाद है तब भी। धन्यवाद देवी सिंह जी, आज आपके कारण ही ये शातिर बदमाश पकड़ा गया। सही मायनों में बीते जमाने के सुपर हीरो थे देवी सिंह चौहान। आज सुपर हीरो, आप सुपर हीरो हैं देवी सिंह जी। भारत सरकार आपको सम्मानित करती है, इसलिए इस ज़माने का सुपर हीरो डोगा उन्हें पसंद था। क्राइम फाइटिंग में डोगा बिल्कुल क्षत्रिय है मेरी तरह। उनकी एक इच्छा थी, अगर मुझे मौका मिले तो मैं डोगा के साथ क्राइम फाइटिंग करूंगा। उस दिन सीधी जेल की हवा खाएगा देवी सिंह। देवी सिंह और वेंकट में डोगा को लेकर नोकझोंक चलती रहती थी। जेल क्या चीज़ है, डोगा के लिए जान भी दे देगा ये क्षत्रिय देवी सिंह। ठीक है ठीक है, जब डोगा मिले तो फैसला कर लेना। इस नोकझोंक को अक्सर अदरक चाचा संभालते थे। ये नोकझोंक झगड़े का रूप ना ले ले, अदरक इसका पूरा ख्याल रखते थे। यार वेंकट, तू डोगा से नाराज़ क्यों रहता है? यार अदरक, तू हमेशा डोगा की वकालत क्यों करता है? तुझे ऐसा क्यों लगता है वेंकट? क्योंकि डोगा का नाम आते ही इस देवी के साथ साथ तुझे भी मिर्ची लगती है। चुप हो जा वेंकट, अगर डोगा ने सुन लिया तो तेरी बची कुची ज़िंदगी के दिन और कम हो जाएंगे। डोगा की चर्चा सुनकर अब तक चुप खड़े हिल्का सिंह भी कूद पड़े मैदान में। अरे क्या डोगा डोगा करते हो, पिछली रात मिला था, इसी छड़ी से खूब पीटा मैंने उसे। तूने डोगा को पीटा, पर क्यों? क्योंकि उसने भूल से मेरे पोते चिंटू का चाटा मारा था। पर सुना है डोगा किसी पर बेवजह हाथ नहीं उठाता। ठीक ही सुना है।
उसे अपनी भूल का एहसास था, उसने मुझसे माफ़ी भी मांगी थी। फिर तो तूने डोगा को माफ़ कर दिया होगा। हिल्का किसी को एवं ही माफ़ नहीं करता, उसे माफ़ी तब मिलेगी जब वो मुझे रेस में हराएगा। मुश्किल है हिल्का, तुझे रेस में हराना डोगा के बस की बात नहीं। डोगा के लिए सबसे, डोगा के लिए सबकी अलग अलग राय थी। अदरक पार्क में हुई चर्चाओं का ज़िक्र सूरज से ज़रूर करते थे। सूरज, सुना है हिल्का ने डोगा की खूब पिटाई की? हाँ चाचा, डोगा उनकी छड़ी की मार कभी नहीं भूलेगा। डोगा की पिटाई करके भी उसने डोगा को माफ़ नहीं किया। माफ़ी तो डोगा को रेस लगाने के बाद ही मिलेगी। डोगा उनकी ये इच्छा ज़रूर पूरी करेगा। आजकल हिल्का सुपर रेसर फर्राटा का रिकॉर्ड तोड़ने के लिए प्रैक्टिस कर रहा है। मुझे यकीन है कि वो उसे भी हरा देगा और डोगा को भी। हम बूढ़े तुम युवाओं पर भारी पड़ेंगे भारी पड़ेंगे। बूढ़ों के लिए ओवर कॉन्फिडेंस अच्छी बात नहीं होती। चाचा मेरी खिल्ली उड़ा रहे हैं। आज वेंकट और देवी सिंह में डोगा को लेकर फिर जंग हुई थी। अब उनके साथ क्या हुआ? क्या किया डोगा ने? डोगा ने उनके साथ कुछ नहीं किया, पर वो डोगा के साथ ज़रूर कुछ करना चाहते हैं। वो क्या चाचा? देवी सिंह डोगा के साथ क्राइम फाइटिंग करना चाहता है और वेंकट डोगा की छुट्टी करना चाहता है। लगता है आपके तो सटिया गए हैं। आपके जाबाज बूढ़ों को अगर मेरी ज़रूरत हो तो बता देना। मेरी कोशिश यही है कि मेरे जाबाजों को किसी की ज़रूरत ना पड़े, बल्कि वे सबकी ज़रूरत बन जाएँ। ये सुधरेगा नहीं। लेकिन इसे यह मंजूर नहीं था। तुम बूढ़े बोझ हो दुनिया पर। जब तक ज़िंदा रहोगे किसी नौजवान का हक छीनते रहोगे। तुमसे ज़िंदा रहने के सभी अधिकार छीन लेगा युवा। मुंबई में बढ़ रहा था सीनियर सिटीजन पर युवा का कहर। खचाक, ए राम आ, खच आ। इस कहर को रोकने में मुंबई पुलिस नाकाम सिद्ध हो रही थी। दम घुटने से गई है इस बुज़ुर्ग की जान। किसी ने बेरहमी से गला दबाया है। इस छुरी पर कातिल के फिंगरप्रिंट भी नहीं है। कातिल बेहद चालाक है। कार की तेज टक्कर से मरा है ये वृद्ध। कार का ड्राइवर कोई पागल ही होगा। मुंबई के एकाकी बुज़ुर्ग बहुत असुरक्षित होते जा रहे हैं। प्रशासन इनकी सुरक्षा के लिए फोर्स बढ़ा नहीं रही है। डोगा हैरान था। क्या दुश्मनी हो सकती है इस बुज़ुर्ग से उस कातिल की? क्या बिगाड़ा होगा इन्होंने उस दरिंदे का? कोई सिरफिरा लगता है या सिरफिरे पागलों का गैंग? पर डोगा से ज़्यादा नहीं, बहुत दर्दनाक होगी उनकी मौत। डोगा अपनी आत्माओं से यह वादा करता है। आपकी आत्माओं से यह वादा करता है। डोगा के साथी परेशान थे। फुफ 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 फुफ, डोगा, हमें हत्यारे की छोड़ी गई कोई निशानी नहीं मिली। इसका एक ही मतलब है साथियों, कातिल ज़रूरत से ज़्यादा चालाक है। फुफ फुफ, वाकई बहुत चालाक था कातिल। मुझे तुरंत अपना ठिकाना बदलना होगा और हुलिया भी। गजब के मेकअप आर्टिस्ट थे मेरे पिताजी, उन्हीं से सीखी थी मैंने हुलिया बदलने की यह अद्भुत कला। मैं चला अपने नए ठिकाने और नए शिकार की तलाश में।
ये शक्तिशाली बम यहाँ से मेरे हर सबूत को मिटा देगा। अब मेरा अगला शिकारी बता सकता है मेरा पता, जो कि नामुमकिन है क्योंकि मुर्दे बोलते नहीं। सुपर रेसर फर्राटा रिकॉर्ड तोड़ने के लिए हिल्का सिंह पूरी तरह कमर कस चुके थे। और तेज दौड़िए दादाजी। अभी ले पुत्र, थोड़ा और तेज, <laughs> और तेज ले। दस सेकंड में सौ मीटर, वाह दादाजी, बस आधे सेकंड का अंतर रह गया है फर्राटा का रिकॉर्ड तोड़ने में। तू चिंता न कर चिंटू, वो मैं फाइनल रेस में कवर कर लूँगा। आपकी फाइनल रेस फर्राटा से कब होगी दादाजी? कभी नहीं। फर्राटा से रेस नहीं लगानी तो प्रैक्टिस क्यों कर रहे हो? उसे हराने के लिए। मैं समझा नहीं दादाजी, आपको रेस भी नहीं लगानी और हराना भी चाहते हो? देख चिंटू, मैं फर्राटा को हराने की इच्छा इसलिए रखता हूँ ताकि उसे लक्ष्य बनाकर प्रैक्टिस करता रहूँ, और उससे रेस इसलिए लगाना नहीं चाहता क्योंकि यदि वो मुझसे हार गया तो उसका मनोबल टूट जाएगा, और यदि मैं उससे हार गया तो अपने दोस्तों के लिए मिसाल कैसे बन पाऊँगा कि इस उम्र में भी मैं युवाओं को पछाड़ने की क्षमता रखता हूँ। दादाजी तुसी ग्रेट हो, वाकई रेस में आपको कोई नहीं हरा सकता। आप समझ गया ना अपने दादाजी को, बस अपना मुंह बंद रख। उस बुड्ढे रेसर को रेस लगाने का बहुत शौक है, अब मैं लगाऊंगा उसके साथ रेस, और ये उसकी ज़िंदगी की आखिरी रेस होगी। फंदे में जकड़ा गया था गोल्डन रेसर। ये क्या बदतमीजी है? क- कौन है? दादाजी। मौत, तुझे रेस लगाने का बहुत शौक है, आज मौत के साथ रेस होगी तेरी। इस रेस के घोड़ों को मैंने ऐसा नशा दिया है जो चाबुक लगते ही पूरी मुंबई का चक्कर लगा कर ही रुकेंगे। चिंटू तू घर जा, मैं अभी आया ये रेस जीत कर। नहीं दादाजी। जा मुन्ना लौट जा, अब तेरे दादाजी पूरी मुंबई का चक्कर लगा कर ही लौटेंगे। सटाक। अगर जिंदा बचे तो। हा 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 हा। दादाजी। गोल्डन रेसर की फाइनल रेस शुरू हो चुकी थी। इतनी लंबी रेस जिसकी मंजिल सिर्फ मौत थी। हिल्का सिंह को साथ लिए मौत की तरफ तेजी से बढ़ रहे थे हवा से बातें करते नशाखोर घोड़े। मुंबई में घुसने से पहले मौत भी डोगा की इजाज़त लेती है। डोगा के भीषण वाहनों ने घोड़ों के होश छीन लिए थे। रेस थम चुकी थी। हिल्का सिंह जी, किसने किया आपका यह हाल? मैं रेस हार गया डोगा। और थम चुकी थी हिल्का सिंह की सांसें भी। आप हार नहीं सकते हिल्का सिंह जी, आप ही ने तो कहा था हिल्का सिंह को रेस में कोई नहीं हरा सकता। आप इस तरह रेस नहीं हार सकते। उठो हिल्का सिंह जी, अभी तो डोगा से रेस लगानी है आपको। डोगा को माफ़ी मांगनी है आपसे। सुपर रेसर फर्राटा का रिकॉर्ड तोड़ना है आपको। आप चैंपियन हो और चैंपियन ऐसे नहीं मरते। नहीं नहीं नहीं, आप ऐसे नहीं मर सकते। आप दौड़ेंगे हिल्का जी, और आज ही दौड़ेंगे फर्राटा के साथ। ये डोगा की जिद है।
हेलो, मैं बोल रहा हूँ। तो डोगा हाँ बोलो, अब ध्यान से सुनो, जो मैं कहूँ वैसा ही करना, मुझे किसी तरह का कोई सवाल मत करना। सुपर रेसर फर्राटा को लेकर अभी chamber PCO booth number twenty four के पास पहुंचो। उससे कहना आज उसे गोल्डन रेसर हिल्का सिंह जी के साथ दौड़ लगानी है और कहना कि ये डोगा की इच्छा है। मीडिया और हिल्का जी के घर वालों को भी खबर कर देना, आज हिल्का सिंह की सुपर रेस फर्राटा के साथ फाइनल रेस है। ठीक है, सारा इंतजाम हो जाएगा। सुपर रेसर फर्राटा, हिल्का जी मेरे आदर्श रहे हैं, उनके साथ रेस लगाना मेरे लिए फ़ख्र की बात है। न्यूज़ चैनल्स, क्या कहा? गोल्डन रेसर के गोल्डन रेसर के साथ सुपर रेसर की फाइनल रेस चैम्बूर में? वाह, क्या झकास न्यूज़ है। हम अभी पहुंचते हैं। हिल्का सिंह का घर, हम अभी पहुंच रहे हैं चैम्बूर। और पुलिस डिपार्टमेंट, सर मीडिया से खबर मिली है चैम्बूर में मशहूर रेसर हिल्का सिंह जी और फर्राटा के बीच रेस हो रही है। चलो पूरी पुलिस टीम के साथ चलो, हम भी देखते हैं रात में पुलिस की परमिशन के बिना कौन सी रेस हो रही है। चीता ने जिन्हें बुलाया था वो भी और जिन्हें नहीं बुलाया था वो भी पहुंच चुके थे डोगा द्वारा आयोजित इस अद्भुत फाइनल रेस को देखने। वहां पहुंचने वाले सभी हैरान थे। हिल्का, कुछ गड़बड़ है। क्या हिल्का सिंह का परिवार, दादाजी और क्या फर्राटा। लगता है हिल्का सिंह जी हमें छोड़कर जा चुके हैं, पर मुझे तो फ़ोन पर इनके साथ रेस लगाने के लिए कहा गया था। तुमसे ठीक कहा गया था फर्राटा, आज तुम्हारी रेस ज़रूर होगी हिल्का सिंह के साथ। पर ये तो ये मेरे साथ दौड़ेंगे कैसे? उसकी चिंता तुम मत करो फर्राटा, तुम्हें कसम अपने देश और इस गोल्डन रेसर की, तुम आज अपनी पूरी ताकत लगाकर दौड़ना। ठीक है डोगा, मैं अपनी पूरी क्षमता के साथ दौड़ूंगा, पर कहाँ से कहाँ तक दौड़ना होगा? यहाँ से उस शमशान घाट तक घाट तक। शमशान घाट तक? ये क्या कह रहा है डोगा? मैं जानता हूँ डोगा हिल्का की इच्छा पूरी कर रहा है। ठीक कह रहा था डोगा। चिंटू इधर आओ, तुम अच्छी तरह से जानते हो तुम्हारे दादाजी की इच्छा डोगा और फर्राटा के साथ रेस लगाने की थी। उनकी इच्छा डोगा आज पूरी कर रहा है। अगर आज डोगा ने फर्राटा को हरा दिया तो इसका मतलब होगा कि हिल्का जी जीत गए। अब तुम्हें रेस शुरू करने के लिए बोलना है, ready steady go. Amazing, wow. Chintu के गो बोलते ही बंदूक से निकली गोली की तरह हिल्का सिंह की लाश को कंधे पर लिए दौड़ा डोगा। दौड़ो डोगा, दौड़ो, और तेज दौड़ो। और दौड़ा सुपर रेसर फर्राटा। लगता है फर्राटा जीत जाएगा। शायद ये मीडिया कर्मी डोगा के जुनून से परिचित नहीं था। ये रेस तो डोगा को हर हाल में जीतनी होगी। फर्राटा तो सिर्फ रेस में ही दौड़ता होगा। बचपन से आज तक शर्म के पीछे, सॉरी जुर्म के पीछे दौड़ता ही आया है डोगा। बकअप डोगा। दौड़ते दौड़ते कितना बड़ा धावक बन गया शायद ये वो खुद भी नहीं जानता। शमशान घाट, जहां आकर खत्म हो जाती है हर इंसान की हर दौड़।
तुम जीत गए डोगा। डोगा जीत गया। मैं नहीं, हिल्का सिंह जी जीत गए। अब याद रखना, हिल्का सिंह जी को रेस में कोई नहीं हरा सकता, डोगा भी नहीं, क्योंकि वो डोगा से बहुत आगे चले गए। आज ये बात मीडिया के द्वारा पूरी दुनिया जान चुकी थी। अपनी फाइनल रेस जीत चुके थे हिल्का सिंह। हिल्का सिंह अमर रहें, हिल्का सिंह जिंदाबाद। अब तो माफ़ कर दो डोगा को हिल्का जी। फुफ फुफ डोगा, सड़क पर ये छड़ी मिली है, लगता है माफ़ी मिल गई। हिल्का सिंह तो माफ़ कर चुके थे डोगा को, पर कानून ने माफ़ नहीं किया था। डोगा को घेर लो, आज बच के नहीं निकलना चाहिए डोगा। बच के तुम्हें नहीं जाने देगा डोगा। हिल्का जी के खून के इल्ज़ाम में डोगा तुम सबको सजाए मौत देता है। तर, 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 तर। नहीं डोगा, मैं तुम्हें कानून का खून नहीं करने दूंगा। आप सबकी सुरक्षा की जिम्मेदारी इन पुलिस वालों पर है। इन्हीं की कमजोरी के कारण एक बेगुनाह बुजुर्ग का खून बह गया। मुंबई की सुरक्षा की जिम्मेदारी तो तुझ पर भी है, तभी तो यह असला बारूद लात का कानून तोड़ता फिर रहा है तू। तुझे भी तो मिलनी चाहिए उसकी सज़ा। डोगा एक पल भी ना रुका उस जगह। अदरक चाचा की बात ने डोगा को झकझोर कर रख दिया। आप ठीक कहते हो बुजुर्गवार, डोगा भी उतना ही गुनाहगार है जितना कि ये पुलिस वाले। लगता है इसे मेरी बात चुभ गई। मैंने तो डोगा को होश में लाने के लिए ऐसा कहा था। एक तरफ सूरज और अदरक चाचा के बीच में दरार बढ़ती जा रही है, दूसरी तरफ युवा के जुल्मों की रफ्तार बढ़ती जा रही है। डोगा के जुनून की आग को घी और हवा दोनों मिलकर भड़का रहे हैं। अब इस आग में कूदने वाला एक और जलजला नाम है जिसका गोल्डन हीरो <clears throat> क्रमशः। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं इस सीरीज़ की अगली कॉमिक्स गोल्डन हीरो में। तब तक के लिए धन्यवाद।